हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज आज हम दो टॉपिक को कवर करेंगे इकोसिस्टम चैप्टर के अंतर्गत। सबसे पहले हम देखेंगे खाद्य श्रृंखला यानी Food Chain और उसके बाद खाद्य जाल यानी food web के बारे में देखेंगे। इसके बाद हम दोनों में अंतर भी देखेंगे, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में क्या अंतर होता है। ठीक है, तो तीन टॉपिक हम कवर करने वाले हैं, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। और गाइज ये जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की व्यू से यदि देखा जाए तो प्रीवियस ईयर ही पूछा गया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे खाद्य श्रृंखला यानी Food Chain के बारे में। सो, क्या होती है खाद्य श्रृंखला? पारिस्थितिक तंत्र में प्रकाश संश्लेषी पौधे उत्पादक का कार्य करते हैं। सो, पारिस्थितिक तंत्र के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोसिस्टम क्या होता है? जैविक और अजैविक घटकों का संबंध, जैविक और अजैविक घटकों का रिलेशनशिप कहलाता है पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोसिस्टम। सो इकोसिस्टम में जो प्रकाश संश्लेषी पौधे होते हैं वो उत्पादक कहलाते हैं यानी प्रोड्यूसर कहलाते हैं, क्योंकि ये अपना खाना स्वयं बना लेते हैं। इसके बाद देखिए, उत्पादकों के द्वारा निर्मित भोजन प्राथमिक उपभोक्ताओं के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। प्राथमिक उपभोक्ताओं का द्वितीय उपभोक्ताओं के द्वारा भक्षण कर लिया जाता है। द्वितीय उपभोक्ताओं को तृतीय उपभोक्ताओं के द्वारा भक्षण कर लिया जाता है, जिनका उपभोग अंत में अपघटनकर्ता के द्वारा होता है। इस प्रकार विभिन्न पोषण स्तरों के क्रमवार भोजन ग्रहण करने से एक श्रृंखला यानी चेन बन जाती है, जिसे खाद्य श्रृंखला या Food Chain कहते हैं। सो क्या हुआ, जो उत्पादक हैं यानी जो प्लांट्स हैं उन्होंने खाना बनाया और जो उपभोक्ता है यानी उपभोक्ता में भी प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी उपभोक्ता होते हैं। तो उपभोक्ताओं में से जो प्राथमिक उपभोक्ता हैं उन्होंने खाया प्लांट्स को, देन प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाया सेकेंडरी उपभोक्ताओं को, देन सेकेंडरी उपभोक्ताओं को खाया टर्सरी उपभोक्ताओं को। जब इनकी मृत्यु हो गई तो इनके शरीर पर कुछ जीवाणु, कवक, बैक्टीरिया वगैरह अपघटन किया इनकी बॉडी का। इस प्रकार अपघटनकर्ताओं ने इनका अपघटन किया और अंत में उन्होंने उनकी बॉडी को नष्ट कर दिया। ठीक है, सो इस टाइप से एक जो चक्र है वो चलता रहता है और इसी चक्र को कहते हैं खाद्य श्रृंखला या Food Chain. सो एग्जाम्पल से देखिए, सबसे पहले आती है लाइट, सूर्य, सूर्य की किरणों से बनाया उत्पादक यानी प्लांट्स ने खाना, फिर टिड्डों ने खाया प्लांट्स को, तो ये हो गए आपके प्राथमिक उपभोक्ता। देन टिड्डों को खाया मेढक ने, तो ये हो गए आपके सेकेंडरी उपभोक्ता। देन मेढक को खाया सांप ने, तो ये हो गए टर्सरी उपभोक्ता। देन सांप को खाया बाज ने, तो ये हो गए फोर्थ वाले यानी मांसाहारी उपभोक्ता। देन इन सभी की जब डेथ हो गई या मृत्यु हो गई तो इनके शरीर पर कवक, जीवाणु वगैरह अपघटन करता उन्होंने इनके शरीर का अपघटन किया और इस टाइप से ये पुनः एक चक्र बन गया और इसी चक्र को कहते हैं हम खाद्य श्रृंखला।
तो इसके नाम से स्पष्ट हो रहा है Food Chain, फूड यानी खाना और श्रृंखला यानी एक चेन बन जाती है, खाने की श्रृंखला। सो इसे खाने की श्रृंखला या Food Chain भी कहते हैं, ठीक है। सो अब मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताती हूँ। डेफिनेशन में है, पारितंत्र में उत्पादक तथा उपभोक्ताओं के मध्य पोषण के लिए एक निश्चित संबंध बन जाता है और इस प्रकार के सरलतम संबंध को खाद्य श्रृंखला या Food Chain कहते हैं, जिसमें जीव भोजन एवं भक्षण के रूप में परस्पर संबंधित रहते हैं तथा जिसमें खाद्य पदार्थ भोजन से भक्षण के रूप में रूपांतरित होता है। तो पारितंत्र में क्या होता है, उत्पादक और उपभोक्ताओं के मध्य पोषण के लिए एक निश्चित संबंध बन जाता है या फिर कहा जाए तो एक चेन बन जाती है, किसकी, खाने की या पोषण की, और उसी को कहते हैं हम Food Chain या खाद्य श्रृंखला, और जिसमें खाद्य पदार्थ भोजन से भक्षण में रूपांतरित होता है, ठीक है। तो ये आपकी डेफिनेशन है, आई होप आपको क्लियर हुई होगी डेफिनेशन से। सो ये टू मार्क्स के लिए पूछा जाता है खाद्य श्रृंखला या Food Chain, ठीक है। इसके बाद देखिए कुछ खाद्य श्रृंखलाएं मैं आपको एग्जाम्पल में बताती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ तालाब का पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला किस टाइप से होती है। सो, सबसे पहले तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में शैवाल या प्लांट्स आते हैं जो कि उत्पादक का कार्य करते हैं, यानी उत्पादक होते हैं। शैवाल को खाते हैं जल में रहने वाले छोटे-छोटे जलीय कीड़े जो कि आपके प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाती हैं छोटी-छोटी मछलियाँ जो कि आपकी सेकेंडरी उपभोक्ता होते हैं। देन छोटी-छोटी जो मछलियाँ हैं या फिर कहा जाए तो सेकेंडरी उपभोक्ता हैं, इनको बड़ी मछलियों ने खा लिया, लाइक शार्क हुई, वेल हुई, इनको खा लिया, तो ये हो गई टर्सरी उपभोक्ता। फिर ये बड़ी वाली जो मछलियाँ हैं इनको उच्च श्रेणी के जो मांसाहारी प्राणी होते हैं उन्होंने खा लिया, लाइक बगुला, बतख वगैरह। तो जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो इन पर कवक जीवाणु वगैरह लग जाते हैं और इनका अपघटन कर देते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से होती है आपके तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की खाद्य श्रृंखला। इसके बाद मैं आपको घास के पारिस्थितिक तंत्र की खाद्य श्रृंखला बताती हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। घास के पारिस्थितिक तंत्र में घास जो होती है वो उत्पादक होती है, घास को छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े खाते हैं तो ये प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। प्राथमिक उपभोक्ता यानी कीड़े मकोड़ों को चिड़िया वगैरह खा लेती है तो ये सेकेंडरी उपभोक्ता हुए। देन चिड़िया वगैरह को बाज वगैरह खा लेते हैं तो ये उच्च श्रेणी के उपभोक्ता हुए, ठीक है। सो इस टाइप से चलता है घास के पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला। देन थर्ड नंबर पे वन पारितंत्र में खाद्य श्रृंखला। तो इसमें जो वन होते हैं, जो शाकीय पौधे होते हैं, झाड़ियाँ होती हैं, वो उत्पादक का रोल प्ले करती हैं। इन शाकीय पौधों यानी झाड़ियों को गिलहरी, बंदर, खरगोश वगैरह खाते हैं, तो ये हुए आपके प्राथमिक उपभोक्ता। देन इनको बिल्ली, भेड़िया वगैरह खा लेते हैं, तो ये हुए सेकेंडरी उपभोक्ता, ठीक है। बिल्ली, भेड़िया वगैरह सेकेंडरी जो उपभोक्ता हैं उनको सांप, गिद्ध वगैरह खा लेते हैं, ये हुए टर्सरी उपभोक्ता।
देन लास्ट में आते हैं आपके मांसाहारी उच्च श्रेणी के उपभोक्ता, जैसे शेर और चीता, जो कि इनका शिकार करते हैं, ठीक है। सो इस टाइप से पोषण के स्तर के आधार पर बनती है ये श्रृंखला, इसलिए इसे कहते हैं खाद्य श्रृंखला या Food Chain. अतः भोजन या ऊर्जा संबंधी आवश्यकताओं के आधार पर पारितंत्र में विभिन्न जातियों के बीच एक संबंध को खाद्य श्रृंखला या आहार श्रृंखला या खाने की श्रृंखला कहा जाता है। और ये जो खाद्य श्रृंखला होती है, इसका जो क्रम होता है वो रेखिक क्रम होता है, मतलब ये एक लाइन वाइज चलती है, एक रेखा के रूप में चलती है, इसलिए इसका जो क्रम होता है वो रेखिक क्रम होता है, ठीक है। तो ये हुई आपकी खाद्य श्रृंखला या Food Chain. अब सेकंड है खाद्य जाल, जिसे कहते हैं food web. तो खाद्य श्रृंखला में क्या हो रहा था, एक रेखा के रूप में चल रही थी, एक क्रम वाइज भोजन का क्रम या पोषण का क्रम चल रहा था, जबकि खाद्य श्रृंखला में ऐसा नहीं होता है। सो इसके इंट्रो में देखिए आप, खाद्य श्रृंखला के अनुसार एक पोषण स्तर दूसरे पोषण स्तर से सीधा संबंध रखता है, है ना, एक रेखिक क्रम चलता है खाद्य श्रृंखला में। परंतु प्रकृति में खाद्य श्रृंखलाएं रेखिक क्रम में बहुत कम मात्रा में पाई जाती हैं। ऐसा नहीं होता कि एक रेखिक क्रम में ही चलता रहता है। साधारणतः एक ही पारिस्थितिक तंत्र में अनेक खाद्य श्रृंखलाएं एक दूसरे के साथ परस्पर संबंधित होती हैं और एक जाल बना लेती हैं। इस प्रकार अनेक खाद्य श्रृंखलाओं के एक ही समय पर परस्पर जुड़े रहकर काम करते रहने के कारण खाद्य जाल बन जाता है, जिसे food web या खाद्य जाल कहते हैं। एग्जाम्पल से समझिए। एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं किसी घास के मैदान का पारिस्थितिक तंत्र, जिसमें पौधों को चूहे भी खाते हैं और खरगोश भी खाते हैं। इसके बाद आते हैं चूहे, चूहे को सांप भी खा जाता है और इसके अतिरिक्त अन्य जंतु भी खा जाते हैं, ठीक है। सांप को बाज, मोर इत्यादि खा जाते हैं। तो इस प्रकार से एक समुदाय में ही अनेक खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर जुड़ी होती हैं, जिसे कहते हैं खाद्य श्रृंखला या food web. आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई समझाने वाली बात ही नहीं है। इस टाइप से खाद्य जाल होता है, food web होता है। देखिए आप, प्लांट्स को खरगोश, चिड़िया, प्लांट्स को टिड्डे वगैरह ने खाया, टिड्डों को कीट भी खा लेते हैं और टिड्डों को मेढक भी खा लेते हैं, मेढक, खरगोश, बाज, इस टाइप से चलती है सब, मतलब एक जाल टाइप बन जाता है, इसलिए इसे कहते हैं खाद्य जाल या food web, ठीक है। इसकी डेफिनेशन देखिए अब, पारितंत्र में अनेक आहार श्रृंखलाएं होती हैं जो कहीं ना कहीं से एक दूसरे से संबंधित होती हैं। इन्हें अनेक आहार श्रृंखलाओं के पारस्परिक संबंध को कहते हैं food web या खाद्य जाल, ठीक है। खाद्य श्रृंखला में अनेक वैकल्पिक रास्ते बन जाने से ये खाद्य जाल बन जाता है। सो खाद्य श्रृंखला क्या थी, एक रेखिक श्रृंखला थी, उसमें अनेक सारे रास्ते बन गए, इस कारण से ये खाद्य जाल बन गया, ठीक है। सो ये हुई इसकी डेफिनेशन। अब हम देखते हैं इसका महत्व, खाद्य जाल का महत्व क्या होता है, इंपॉर्टेंस क्या क्या होते हैं food web के।
सबसे पहला है, खाद्य जाल में ऊर्जा के स्थानांतरण का मार्ग बहुदिशीय या मल्टी डायरेक्शनल होता है, है ना, क्योंकि इसमें एक जाल टाइप बन गया, कहीं से कोई भी लिंक जुड़ गई, कहीं से कोई भी जो एनिमल्स हैं, जो कीट हैं वो जुड़ जाते हैं, कोई भी एनिमल्स किसी भी कीट को खा जाते हैं। इस टाइप से इसका जो ऊर्जा का मार्ग होता है, स्थानांतरण मार्ग, वो बहुदिशीय होता है यानी मल्टी डायरेक्शनल होता है। पारितंत्र में स्थिरता को बनाए रखने के लिए ये वैकल्पिक रास्ते का कार्य करते हैं। सेकंड है, किसी पारितंत्र में जितने अधिक वैकल्पिक रास्ते होते हैं उतनी ही अधिक स्थिरता जीवित प्राणियों के समुदाय में होती है। थर्ड है, खाद्य जाल सभी जीवों के जीवित रहने के लिए एक संतुलित पारिस्थितिक या पारितंत्र बनता है। ठीक है, तो ये हुए आपके खाद्य जाल के इम्पोर्टेंस या खाद्य जाल के महत्व। अब हम देखते हैं इनमें अंतर क्या होता है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में। अंतर आपको समझ आ ही गया होगा, फिर भी मैं आपको चार से पाँच पॉइंट बता देती हूँ। सबसे पहला है, खाद्य श्रृंखला जो होती है इसमें एक जीवधारी का संबंध उसी खाद्य श्रृंखला के जीवों से होता है, जबकि खाद्य जाल में क्या होता है, इसमें एक खाद्य श्रृंखला के जीवों का संबंध दूसरी खाद्य श्रृंखला के जीवों से होता है, है ना, क्योंकि इसमें एक जाल टाइप बन जाता है, कोई सा भी जीव किसी भी जीव को खा लेता है। सो इस टाइप से खाद्य जाल में क्या होता है, जीवों का संबंध दूसरी खाद्य श्रृंखलाओं के जीवों से होता है। इसके बाद सेकंड है, इसमें उत्पादक, उपभोक्ता तथा अपघटक एक सीधी रेखा के रूप में संबंधित होते हैं। इसमें उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक का संबंध एक जाल के रूप में होता है। थर्ड है, इसमें ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है, क्योंकि ये एक रेखिक श्रृंखला थी इसलिए इसमें एक रेखा के रूप में एक ही दिशा में एक पथीय ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, जबकि जो खाद्य जाल होता है इसमें ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो बहुपथी होता है, क्योंकि ये एक जाल टाइप होता है। ठीक है, फोर्थ है, खाद्य श्रृंखला में जीवों की संख्या कम होती है, जबकि खाद्य जाल में जीवों की संख्या अधिक होती है। अधिक इसलिए होती है क्योंकि ये एक जाल होता है। ठीक है, सो ये हुए आपके इम्पोर्टेंस और इनमें अंतर। सभी चीज़ें जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, अच्छे से कवर करिएगा और इनके नोट्स ज़रूर बनाइएगा। ठीक है, सो आई होप वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट हो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching, keep on learning.